Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ भिंडी मसाला बनाने की रेसिपी। ये बहुत ही चटपटी और एकदम खिली खिली बनती है। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम मसाले यूज करके हम इसको बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर भिंडी मसाला बनाना शुरू करते हैं। तो भिंडी मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम भिंडी को कट करेंगे। तो ये मैंने आधा किलो यानी कि पाँच सौ ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को मैंने पहले ही अच्छे से धुला और पूरी तरह से सुखा लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि भिंडी बिल्कुल सूखी हो, उसमें पानी बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि अगर भिंडी में पानी होगा तो फिर भिंडी चिपचिपी बनेगी। और भिंडी को कट करने के लिए जो भिंडी का डंठल वाला पार्ट है उसको मैंने कट करके हटा दिया है और उसके बाद भिंडी को एक से डेढ़ इंच की मोटाई में मैं कट कर लूँगी। और भिंडी काटते हुए हमें ध्यान रखना है कि हमें इसको इवनली कट करना है, क्योंकि अगर भिंडी पतली और मोटी होगी तो फिर वो अच्छे से इवनली कुक नहीं होगी। तो आप देख सकते हो मैंने भिंडी को कट कर लिया है और अब मैं ये मीडियम साइज का प्याज भी कट कर लूँगी। प्याज को मैं रफली चॉप कर लूँगी। आप चाहो तो बिना प्याज के भी भिंडी को बनाकर तैयार कर सकते हो। तो मैंने प्याज को भी रफली चॉप कर लिया है और अब इसी के साथ ही मैं कट करूँगी ये करीब छः से सात लहसुन की कलियाँ और लहसुन को भी मैं रफली चॉप कर लूँगी। आप चाहो तो बिना लहसुन और प्याज के भी भिंडी को बना सकते हो, लेकिन अगर आप लहसुन और प्याज खाते हो तो आप इसको ज़रूर यूज करें, इनका टेस्ट भिंडी के साथ बहुत ही अच्छा आता है। तो आप देख सकते हो मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से कट कर लिया है। तो अब इनको हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे और भिंडी बनाना शुरू करेंगे। और भिंडी बनाने के लिए एक पैन में मैं ऐड करूँगी ये तीन से चार टेबल स्पून तेल। हमें भिंडी को फ्राई करना है इसलिए थोड़ा सा मैंने ज़्यादा तेल लिया है। और अगर आपके पास मस्टर्ड तेल यानी कि सरसों का तेल हो तो आप भिंडी उसमें बनाएं, उसमें भिंडी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और जैसे ही तेल गर्म हो गया है मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक चम्मच जीरा और जीरे को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सुनहरी कलर का होने तक भून लूँगी। और साथ ही में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये दो से तीन हरी मिर्चें और हरी मिर्चें डालकर भी मैं हरी मिर्च को कुछ सेकंड के लिए भून लूँगी। और भिंडी को बनाते हुए यानी कि फ्राई करते हुए हमें दूसरी चीज़ का ध्यान रखना है कि एक चौड़े तले का पैन लेना है, उसमें भिंडी अच्छे से और इवनली फ्राई होती है। और जैसे ही मिर्चें थोड़ी सी भुन गई है तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी भिंडी जो कि हमने अभी कट की थी। और भिंडी के साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी प्याज और लहसुन। हमें इस रेसिपी के लिए प्याज और लहसुन को पहले बिल्कुल भी फ्राई करने की आवश्यकता नहीं है, हम सारी चीज़ें एक साथ ही फ्राई करने वाले हैं। और सारी चीज़ें डालने के बाद मैं एक मिनट के लिए इसको ऐसे चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लूँगी, जिससे कि भिंडी और प्याज सबके ऊपर अच्छे से ऑयल की कोटिंग आ जाएगी और ये फिर बिल्कुल भी पैन में नहीं चिपकेंगे। तो एक मिनट हो चुकी है और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी स्वाद अनुसार नमक।
और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और इन दोनों को डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद मीडियम फ्लेम पर ही बीच बीच में चलाते हुए हम भिंडी को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि भिंडी अच्छे से ना पक जाए। लेकिन इसको फ्राई करते हुए ध्यान रखना है कि हमें इसको तीस से चालीस सेकंड में बार बार चलाते रहना है, जिससे कि ये इवनली फ्राई होगी। तो आप देख सकते हो कि कैसे मैं भिंडी को फ्राई कर रही हूँ। तो बस हमें बिल्कुल ऐसे ही भिंडी को चलाते हुए फ्राई करना है। तो आप देख सकते हो कि जैसे जैसे भिंडी पक रही है ये थोड़ी सी सिंक होने लगी है। और भिंडी को फ्राई करने में हमें करीब आठ से दस मिनट लग जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि भिंडी पूरी तरह से सॉफ्ट लग रही है, अच्छे से पक चुकी है। तो अब इस स्टेज पर इसको थोड़ा मसालेदार बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले। और सूखे मसालों में मैं ऐड करूंगी एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर का यूज भी कर सकते हो। और इसको थोड़ा सा खट्टा बनाने के लिए आधा चम्मच अमचूर पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला। और अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहो तो मसाला डालने से पहले गैस का फ्लेम लो कर ले, जिससे कि मसाला हमारा बिल्कुल भी पैन में नहीं लगेगा। और मसाला डालने के बाद हम इसको लो फ्लेम पर ही दो मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे कि मसाला अच्छे से पक जाएगा और हमारी भिंडी में अच्छे से मसालों का फ्लेवर आ जाएगा। तो अब भिंडी अच्छे से पक चुकी है। मसाला डालने के बाद भी मैंने इसको दो मिनट पका लिया है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और आप देख सकते हो हमारी चटपटी एकदम खिली खिली मसालेदार भिंडी बनकर तैयार है। तो अब हम इस गर्मा गर्म भिंडी को सर्व करेंगे और आप इसको सर्व कर सकते हो रोटी के साथ या फिर ये पराठे के साथ भी बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो आप भी इस सिंपल सी टेस्टी और मसालेदार bhindi ki sabzi को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और साथ ही में अगर ये आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।